Hello students, final account preparation के अंतर्गत ये तीसरा वीडियो मैं बना रहा हूँ। पहले में ट्रेडिंग अकाउंट बनाया बताया गया था, दूसरे में manufacturing account plus trading account बताया गया था, अब तीसरे वाले में लाभ हानि खाते के बारे में बताया जा रहा है। लाभ हानि खाता व्यवसाय के लाभ अथवा हानि को ज्ञात करने के लिए बनाया जाता है। इसके अंतर्गत में वो समस्त आय एवं समस्त व्यय जो कि व्यापार से प्रत्यक्ष रूप से न होकर बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से संबंधित होते हैं, उन्हें इसमें लिखा जाता है। प्रत्यक्ष रूप के जो खर्चे होते हैं वो हमारे ट्रेडिंग अकाउंट में लिखे जाते हैं, जो अप्रत्यक्ष खर्चे होते हैं वो हमारे Profit and Loss Account में लिखे जाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा है, किसी निश्चित अवधि के पश्चात व्यापार का शुद्ध लाभ अथवा हानि ज्ञात करने के लिए तैयार किया गया खाता लाभ हानि खाता कहलाता है। इसमें आय या व्यय से संबंधित मदों का ही समावेश होता है। बहुत सिंपल सा डेफिनेशन है। अच्छा, अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि Profit and Loss Account के डेबिट साइड में क्या लिखा जाता है और Profit and Loss Account के क्रेडिट साइड में क्या लिखा जाता है। यहाँ पे हम देखेंगे Profit and Loss के डेबिट साइड में सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट में अगर हानि आया हुआ है तो वो हमारे Profit and Loss के डेबिट साइड में आ जाएगा, सकल हानि करके लिखा जाएगा, to gross loss carry down brought down. उसके अलावा ऑफिस से संबंधित जो खर्चे होते हैं वो इसमें लिखे जाते हैं, प्रबंध से संबंधित जो खर्चे होते हैं वो लिखे जाते हैं, विक्रय एवं वितरण से संबंधित जो हम सामान बेचते हैं अगर उस सामान को हमें अपने कस्टमर तक डिलीवरी पहुंचानी है तो उससे संबंधित जो खर्चे होते हैं वो भी इसमें लिखे जाते हैं। अस्थायी संपत्तियों की कार्यक्षमता को बनाए रखने के लिए कभी-कभी हमको उनके रिपेयरमेंट या ग्रीसिंग, ऑयलिंग इन सब के संबंध में खर्चे होते हैं, या उस पर डिप्रिसिएशन लगता है कि हम जानते हैं कि कोई भी मशीन जब हम खरीद के लाए रहते हैं वो कुछ समय तक ही उपयोगी रहती है, तो जितने उसके उपयोगी काल होता है उसके उपयोगी काल के हिसाब से हम डिप्रिसिएशन लगाते जाते हैं हर साल। इसके आगे बढ़ेंगे, जब हम उसका बैलेंस मिलाते हैं, Profit and Loss Account का बैलेंस मिलाते हैं तो क्रेडिट साइड अगर ज़्यादा रहता है तो इसके डेबिट साइड में बैलेंस आता है जो ग्रॉस प्रॉफिट का, नेट प्रॉफिट करके आता है, to net profit transfer to capital account. यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट आएगा उस नेट प्रॉफिट को हम कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे और चिट्ठे में दिखाया जाता है कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट चिट्ठे में दिखता है, वहाँ पे हम नेट प्रॉफिट जोड़ के दिखाते हैं। अगर लॉस आया रहेगा तो कैपिटल में से घटा के दिखाया जाएगा चिट्ठे में। आगे की बात कर लेते हैं Profit and Loss Account के क्रेडिट पक्ष में।
क्या कौन कौन से आइटम दिखाए जाते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे प्रॉफिट व्यापार खाते का जो सकल लाभ होता है वो by gross profit brought down ये करके लिखा जाता है। अमाउंट वाले कॉलम में उसकी रकम लिख देंगे। अब ये जो ग्रॉस प्रॉफिट आया हुआ है, अगर ये ग्रॉस प्रॉफिट बहुत सफिशिएंट रहता है कि हम व्यापार के समस्त जो अप्रत्यक्ष खर्चे होते हैं उनको हम घटा दें तो हमारा नेट प्रॉफिट आ जाता है। हम देखें कुछ और भी आइटम होते हैं जो ग्रॉस प्रॉफिट के अलावा हमको अपने व्यवसाय में प्राप्त होते हैं, जिसमें प्राप्त कमीशन, प्राप्त ब्याज, प्राप्त बट्टा, प्राप्त किराया, प्राप्त लाभांश, अशुद्ध ऋण की प्राप्ति, संयुक्त उद्यम से आय, प्रेषण पर माल विक्रय से लाभ, आहरण पर ब्याज, अन्य आय एवं प्राप्तियाँ। ये सारे ऐसे आइटम्स हैं जो हमारे profit and profit and loss account के क्रेडिट साइड में दिखाई पड़ते हैं। यदि यदि दोनों तरफ का बैलेंस हम मिलाते हैं और डेबिट साइड का balance profit and loss account के डेबिट साइड का जो अमाउंट है वो ज़्यादा रहता है और क्रेडिट साइड का अमाउंट कम होता है तो हमारा नेट लॉस निकल कर आता है। तो नेट लॉस जो है वो हमारा क्रेडिट पक्ष में लिखते हैं और जब इसको हम आगे यहाँ से ट्रांसफ़र करते हैं तो पूंजी पूंजी में घटाकर दिखाते हैं चिट्ठे में। कुछ और बातें होती हैं जो उनको ध्यान रखना ज़रूरी होता है Profit and Loss Account बनाते समय। जैसे यहाँ मैंने नोट नंबर वन लिखा हुआ है। सबसे पहले लिखा है मजदूरी वेतन और दूसरा लिखा हुआ है वेतन एवं मजदूरी। तो इसमें पहला जो मजदूरी एवं वेतन दिख रहा है तो ये हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस है, ये हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है। अगर वेतन एवं मजदूरी करके लिखा रहेगा तो हमारा Profit and Loss Account में जाएगा। ठीक, दूसरा देखते हैं पैकिंग बे लिखा हुआ है। कोई कोई फर्म ऐसी होती है जो सामान अपने यहाँ ही बनाते हैं, तो जैसे हम सामान बनाए हुए हैं तो सामान को पैक करने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है एक कोई लिफाफा या कागज़ या डिब्बी कोई भी हो जिसको हम पैक कर सकें, ताकि हम ये कह सकें कि हाँ हमारा ये सामान दस रुपये का है और इस चीज़ में पैक है। तो वो मेन रूप से जो पैकेट इस्तेमाल करे जाते हैं सामान रखने के लिए, उस पैकिंग बैग को हम ट्रेडिंग अकाउंट में ले जाते हैं। लेकिन अगर पैकिंग हम अपने विक्रय की सुविधा के लिए करते हैं, जैसे आठ दस का पैकेट एक बनाते हैं ताकि हम किसी को दे सकें या भेज सकें एक स्थान से दूसरे स्थान पर, वो पैकिंग बैग अगर होता है जो कि वितरण से संबंधित होता है तो वो पैकिंग बैग हमारा जाता है Profit and Loss Account में। तीसरा इसमें दिया है मालिक का आयकर और जीवन बीमा का प्रीमियम। तो हम ये जानते हैं मालिक अगर किसी भी तरह से अपने खर्चे का पेमेंट बिजनेस की तरफ से करता है तो हम उसको आहरण मानते हैं। तो यहाँ पे मालिक का जो आयकर है और जो जीवन जीवन बीमा प्रीमियम है, इसको हम अपने बिजनेस के Profit and Loss Account में नहीं दिखाएंगे, बल्कि इन दोनों को आहरण मानेंगे और उसके कैपिटल अकाउंट से घटा देंगे। पूंजी से ये आहरण जो है घटा दिया जाएगा। चौथा लिखा सामान्य विज्ञापन व्यय।
जब विज्ञापन बहुत ही कम अमाउंट का हो, बहुत ही साधारण हो और उसके संबंध में अलग से कोई इन्फॉर्मेशन ना दिया हो, तो हम इसको साधारण विज्ञापन व्यय मानते हैं और Profit and Loss Account के डेबिट साइड में इसको दिखा देते हैं। कभी-कभी समायोजना में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे लिखा रहता है कि ये विज्ञापन व्यय जो है आस्थगित आयगत व्यय है। तो आस्थगित आयगत व्यय के संबंध में क्या कहा जाता है कि ऐसा व्यय जिसका लाभ कई वर्षों तक प्राप्त होगा, उसका हम बारी बारी से करके एक एक साल थोड़ा थोड़ा अमाउंट करके Profit and Loss Account में दिखाते हैं और बाकी जो बैलेंस रहता है उसे चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में दिखाते रहते हैं। तो ये अंतर करना उस समय ज़रूरी होगा जब आपको क्वेश्चन मिलेगा। पांचवा लिखा है गाड़ी भाड़ा। अगर सिंपली गाड़ी भाड़ा इस तरीके से लिखा रहता है तो हम इसको ट्रेडिंग अकाउंट में ले जाएंगे, ना कि Profit and Loss Account में। ट्रेडिंग अकाउंट में इसलिए ले जाएंगे, हम ये मानेंगे कि ये जो गाड़ी भाड़ा दिया गया है ये हमारे परचेज पर दिया गया है। हमने जो माल ख़रीदा था वो उसको लाने में, व्यवसाय तक अपने लाने में जो पैसा खर्च किया गया वही गाड़ी भाड़ा कहलाता है। अगर विक्रय पर व्यय लिखा रहेगा, विक्रय भाड़ा, तो वो तो सीधे सीधे बात है, वो Profit and Loss Account में आ जाएगा। क्रय से रिलेटेड खर्चे ट्रेडिंग अकाउंट में जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ लाभ हानि खाते का प्रारूप दिया गया है, तो शुरुआत का कुछ हिस्सा इसमें है और उसके बाकी का कंप्लीट हिस्सा नीचे दिया गया है। यहाँ सबसे आप सबसे सामने ऊपर देखेंगे लाभ हानि खाता लिखा हुआ फॉर the year ending, ये सबसे ज़रूरी होता है लिखना। आप इसका Proforma ध्यान रखें। तो जो चार कॉलम इसमें बने हुए हैं, पार्टिकुलर्स अमाउंट, पार्टिकुलर्स अमाउंट, एक तरफ का हिस्सा डेबिट कहलाता है, दूसरे तरफ का हिस्सा क्रेडिट का पक्ष कहलाता है। इसमें सबसे पहले आप देख रहे हैं लिखा हुआ है सकल हानि नीचे लाए। अगर हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में सकल ला सकल हानि आया हुआ है तो उस सकल हानि को हम यहाँ पे सबसे Profit and Loss Account के डेबिट साइड में सबसे पहले लिखेंगे, फिर अमाउंट वाले कॉलम में अमाउंट लिखेंगे। अगर प्रॉफिट आया हुआ था तो हम Profit and Loss Account के ग्रॉस प्रॉफिट अगर आया है तो Profit and Loss Account के क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा। ठीक, ये दोनों अमाउंट हो गए। अब इसके बाद हम इसके बाकी के हिस्से को हम देखते हैं। आपके पास साहित्य भवन की पब्लिकेशन की किताब है या कोई और भी किताब है जिसे आप पढ़ रहे हो तो अपने बुक में देखिएगा, ये Proforma वहाँ पे दिया हुआ। मैं यहाँ पर केवल सिंपली आपको दिखाने के लिए कि हाँ इसमें इसमें इस तरीके से ये इसका Proforma बनता है, यहाँ पे रखा हूँ। आपको ज़्यादा अच्छे से पढ़ना रहे और जितनी बार आप इस Proforma को देख लेंगे उतने ज़्यादा आपको अच्छे तरीके से इसके आइटम्स याद हो जाएंगे कि कौन-कौन सा आइटम किस अकाउंट में जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है या Profit and Loss Account में जाता है। खर्चों के नाम अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि ये हमारे परचेज से रिलेटेड नहीं है, क्योंकि परचेज से रिलेटेड जो अमाउंट होते हैं, जो भी एक्सपेंसेस होते हैं वो हमारे जाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में। यहाँ पे केवल और केवल इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, जो कि हमारे कार्यालय, मशीन के खर्चे या फिर प्रबंधन से संबंधित, वितरण से संबंधित, विज्ञापन व्यय से संबंधित, यही सारे खर्चे इसमें आते हैं। आप एक तरफ से नाम देखते चले आएंगे। Salaries, rent and taxes, postage and telegram, printing and stationery, legal expenses, audit fees, office lighting, office expenses. इन दोनों के लिए आप ध्यान रखेंगे कि जो ये जो ऑफिस एक्सपेंसेस और ऑफिस लाइटिंग लिखा हुआ है, ये अमाउंट इसमें आता है Profit and Loss Account में। अगर फैक्ट्री लाइटिंग, फैक्ट्री एक्सपेंसेस लिखा रहेगा तो, तो हो जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। आगे आगे बढ़ के देखेंगे, to office expenses, insurance premium, advertisement, packing expense, to expenses on delivery vans, to godown rent, to carriage outward, to commission, to travelling expense, to sales, to sale tax, to bad dept, to interest on loan, to interest on capital, to discount, to bank charges, depreciation, repair, renewals, loss on sale of assets, other expenses. दूसरी तरफ आ जाएंगे, देखेंगे rent received, commission received, discount received, rent received, bad dept recovered, joint venture profit, other income. दोनों तरफ का बैलेंस मिलाएंगे। अगर क्रेडिट साइड का हिस्सा बड़ा है तो नेट प्रॉफिट आएगा, अगर डेबिट साइड का हिस्सा बड़ा है तो नेट लॉस आएगा। तो फिर हम इसको ले जाएंगे कैपिटल अकाउंट में, ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो आप ये एक, एक चीज़ यहाँ पर और ध्यान देना है कि अगर प्राप्त ब्याज या प्राप्त कमीशन इस तरीके से कोई अमाउंट ना लिखा हो, केवल ब्याज लिखा हो, केवल कमीशन लिखा हो या केवल बट्टा या रेंट लिखा हो, तो हम उसको खर्चा मानेंगे, क्योंकि अगर इनकम रहता है तो उसके साथ में प्राप्त शब्द जरूर लिखा होगा, इनकम रिसीव्ड या प्राप्त ब्याज, इस तरीके से शब्द उसमें जरूर जुड़ा रहता है। तो आप लोग अपनी किताबों से trading account, Profit and Loss Account, आगे हम अगले, अगले वीडियो में बैलेंस शीट के बारे में बताएंगे। तो ये सारे Proforma आप ध्यान से देखते जाइए। उसके बाद हम आगे के वीडियो में कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व कराएंगे, उन क्वेश्चन को आप देखिएगा। उसके बाद उसमें जो एक्सरसाइज दिए हुए हैं आपके बुक में, उन सारे एक्सरसाइज को धीरे-धीरे करके सॉल्व करते जाना है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम बैलेंस शीट के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।